सेयुक्त राष्ट में, मैंने गर्व के साथ कहा था कि भारत ने दुनिया को युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं। जहां बुद्ध की कनुरा हो, वहां संगर्स नहीं, समन्वे होता है, अशान्ती नहीं, शान्ती होती है। साथियों, बुद्ध का मार्ग, भविश्य का मार्ग है, सस्टेनेबिलिटी का मार्ग है। अगर विश्व बुद्ध की सीखों पर चला होता, तो क्लाइमेट चेंज जैसा संकट भी हमारे सामने नहीं आता। यह संकट इसलिए आया, क्योंकि पिछली शताबदी में एक देशों ने, कुछ देशों ने, दूसरों के बारे में, आने वाली पीडियों के बारे में, सोचना ही बन कर दिया। दसकों तक वो यह सोचते रहे, कि प्रकूति से इस छेड़ चार का प्रभाव उनके उपर नहीं आएगा। वो देश इसे दूसरों के उपर ही डालते रहे। लेकिन भगवान बुद्ध ने धम्मपद में स्पस्ट रुप से कहा है, कि जैसे बुन्द बुन्द पानी से घड़ा भर जाता है, वैसे ही लगातार की हुई गल्तियां विनास का कारण बन जाती है। मानवता को इस तरह सतर करने के बाब, बुद्ध ने ये भी कहा, कि अगर हम गल्तियों को सुधारें, लगातार अच्छे काम करें, तो समस्याओं रहें।